फाइनली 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 हमारी दीदी फट चुकी है और फटना लाजमी था और बिल्कुल वही मीठे स्वभाव में। यही होता है तरीका अपने दिल की बातें करने का। जो तुम्हारा पुराना तरीका था ना, वो बहुत ही बेकार है। हुँ? देखो तुम्हारे यहाँ दो दो मीठी मीठी छुरियां हैं और कैसे बढ़िया मीठा मीठा बोल के सिर्फ बोलते हैं कि हम तो सिर्फ फील जो करते हैं वो एक्सप्रेस कर रहे हैं, हमारी भावना है, इसका इससे उससे किसी से कोई लेना देना नहीं है। हाँ, मैं नकचड़ी तो बिल्कुल भी नहीं हूँ, तो कौन है नकचड़ी? हाँ, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हुई थी। उसके बाद दीदी का दिल का गुबार फूटा, दीदी के दिल की जो बातें हैं वो जुबान पे आई हैं, जो कि बेहद ज़रूरी था। मम्मी जी को भी अब अपनी वीडियोस में नहीं लेंगी। मम्मी जी ने भी तो मुंह ही सुझाया था, मम्मी जी रोया भी था, मम्मी जी ने बहुत सारी चीज़ें करी। जहाँ पे मम्मी जी को स्टैंड लेना था वहाँ पे तो लिया नहीं। हम्म? तो भाई आज के इस वीडियो में बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो डिस्कस करने हैं वन टू वन। वाह जी वाह, फाइनली हमारी जिज्जी ने कुछ बोला तो सही। इतने ज़्यादा लोग परेशान थे, टरू वाले तो प्राण त्यागने पे आमादा हो गए थे। तो दीदी फाइनली आई हैं और दीदी ने बहुत एक सही और सॉलिड बात बोली कि तमाम लोग अपनी मन की बातें बोल रहे हैं वीडियोस में, मैं बोलूँगी तो लोग जज करेंगे और उनको जो है जज भी नहीं किया जाएगा। क्यों? क्योंकि वो अपनी अपनी लाइफ में सेट हैं और मैं क्वेश्चन जो मुझ पे पुटअप होते हैं उनका जवाब देने के लिए मुझे बोला जाता है, जवाबदेही मुझसे मांगी जाती है, बाकियों से जवाबदेही नहीं होगी क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ अपनी अपनी लाइफ में सेट हैं और उनके पार्टनर्स उनके साथ हैं। तो कुछ ऐसे ही सवाल और जवाब, और मम्मी जी भी बीच में मुंह फुला ली थी। कल किसी ने बहुत सही कमेंट करा था कि काम को लेकर मम्मी जी कब मुंह सुझा लें पता नहीं चलता है। तो मम्मी जी काफ़ी देर तक मुंह फुलाई रही, सारी बातें होंगी, खुल के वक्त करेंगे जिस बात। आखिरकार दीदी इतना दो तीन चार दिन बाद आई हैं। तो एवरीवन एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। और दीदी का जो ये वीडियो है, ये टोटल वीडियो दीदी ने अपने मन की बातें बहुत सारी बोली हैं। I hope कि ये स्क्रिप्ट ना हो, I hope कि ये वाकई में दीदी के <laughs> दिल की बातें हैं, ये इनके जो भी मन में चीज़ें चल रही वो हों। इस वीडियो के बाद ऑब्जेक्शन हो सकता है, it's my personal talking about dot dot dot. तो बहुत सारे डॉट हैं हमारी जिद्दी के ज़िंदगी में, और हमारी जो जिज्जी है आप सबको पता है कि बहुत सारी चीज़ें सोचती है, बोलने से पहले सौ बार उसको सोचना पड़ता है। क्यों? क्योंकि ना सिंगल है। अब ये चीज़ें जो इनको सेल्फ रियलाइजेशन हो रही, काश की पहले हुई होती। वीडियो की शुरुआत उसी वीडियो के बाद की है जो पाँच छः दिन पहले श्राद्ध हुआ था, जिस दिन हमारी छोटी दीदी की हुई थी पहली रसोई। एक तरफ हो रही थी पहली रसोई और दूसरी तरफ हो रही थी मम्मी जी की जो अपने पूर्वजों की श्राद्ध पूजा। लोगों ने भर भर के जो है लताड़ा था बड़कन्नी जी जी को कि तुझे अगर नहीं पता है रिचुअल्स तो अपनी माँ को कॉल कर ले। खैर मम्मी को भी तो स्टेटस और ये सब दुनियादारी करने, घूमने फिरने, शॉपिंग करने के अलावा ज़्यादा चीज़ें नॉलेज नहीं है, क्योंकि ऑफकोर्स हमारी मम्मी भी अभी हंसती खेलती नई महिला हैं, नौ युवती हैं, उनको अभी इतना ज़्यादा जीवन की चीज़ों का नहीं पता है। तो अगर हम बात करें, बहुत सारी चीज़ें हुई उसके बाद और मम्मी जी भी रिसियाए गई। जीजी ने बड़ी कोशिश करी लेकिन मम्मी एक चुप की हज़ार चुप। यही मम्मी जी हैं जो कि झूठी अंका से कभी नहीं रिसाती हैं, लेकिन हमेशा उनका मुंह सूझ जाता है हमारी छोटी दीदी के साथ। झूठी अंका के साथ तो उनके बल्ले बल्ले सावा सावा बने रहते हैं। हुँ? वहाँ पे तारीफ़ों के पुल ही कभी ख़त्म नहीं होते हैं, क्योंकि ऑफकोर्स वो परफेक्ट मानी जाती हैं, काम करने में निपुण। और अब तो बग्गी के भी हाँ में हाँ में दीदी ने मिलाई हैं कि तो भी एकदम एक्सपर्ट है, मैं भी एक्सपर्ट हूँ। बिखरा काम होता है तो मुझे ना इरिटेशन होती है, इसलिए काम कंप्लीट हो तो तू भी एक्सपर्ट है काम करने में, मैं भी। और इधर मम्मी जी ने भी बोल दिया था कि मेरी बहुरिया फटाफट करती है और तू बड़ी लिच्चड़ है काम करने में। वैसे मम्मी जी बहुरिया से पहले आज तक लिच्चड़ ही जो काम है आपका करते आई है, क्योंकि ससुराल में तो कुछ ही टाइम रुकी है, ज़्यादा से ज़्यादा आप ही ने इसके हाथ के फुलके खाए हैं, लेकिन भाई अब जो है तो है। हुँ? अब नए लोग अच्छे हो गए हैं जो हमेशा से साथ दिए थे, अब वो हो गए धिम्मर। तो मम्मी भी मुंह सजाए रखी, हालांकि प्याज व्याज भी साफ सूफ करी थी। इनके यहाँ घर का रोज़े प्याजे साफ किया जाता है, का रोज सड़ जा रहा है या फिर कोई और समस्या है। तो कुल मिला के नीचे खाना दीदी बना रही थी, लेकिन बार बार सफाई दे रही थी कि बर्तन हमारे नीचे ही रह गए, क्योंकि कल यहाँ पर इतना ज़्यादा पूजा पाठ था तो बर्तन लाने पड़े। और मम्मी ने खुद ही कहा है कि तू यहाँ पे पूड़ियाँ बना ले, तो मैंने पूड़ियाँ बना लिया है। गाय को भी चीनी और पूड़ी दी गई थी, बच्चे के साथ दीदी बाहर भी खेल रही थी, गाय को चीनी पूड़ी भी दे के आई। मम्मी को भी उसने जो है छोला पूड़ी दी था शायद, या फिर किसी चीज़ के साथ पूड़ियाँ दी थी, कद्दू पूड़ी। मम्मी ने भी कद्दू पूड़ी खाया, तारीफ़ें भी की। दूसरे दिन मम्मी के देवता थोड़ा नाराज़ ख़त्म हो गए थे। और जिस दिन मम्मी श्राद्ध वाला पूजा कर रही थी उस दिन किसी की वीडियो कॉल चल रही थी। स्टार्टिंग में जब दीदी का वीडियो शुरू होता है, I think वो वीडियो कॉल होती है हमारी झूठी अंका दीदी की, जितना मुझे समझ में आया। और बगल में हमारी दीदी अपना कमेंट्री कर रही थी लगातार बार बार। ये सब कुछ होने के बाद हमारी दीदी बैठती है जब वो एक रेड सूट पहन के, और उसके बाद फिर जो बातें करती है दिल से, वो बातें आप सबको लगता है कि ये उसके दिल से निकली आवाज़ होगी या स्क्रिप्ट होगी, क्योंकि यार इनके ऊपर भरोसा ही तो नहीं हो पाता है। भरोसा तमाम लोग करना चाहते हैं, हम भी करना चाहते हैं, लेकिन इनके ऊपर भरोसा नहीं हो पाता है। तो मैं तो बस यही कहना चाहूँगी कि ये जो चीज़ें हैं ये काश के दिल की हों। कभी तो आप समझें अपने आप को, बुढ़ापे की कगार पे चली जाएंगी तो भी अगर आप इसी प्रकार की बचकानी हरकतें करती रहेंगी सिर्फ व्यूज़ के लिए, स्क्रिप्ट के लिए, तो बेकार है। और पता नहीं क्यों मुझे लग रहा था कि ये दीदी दिल से बोल रही है, बाकी मैं गलतफहमी का शिकार भी हो सकती हूँ क्योंकि ऑफकोर्स हमारी दीदी टैलेंटेड है। आप सबको क्या लगा, क्या ये दिल की बातें हैं कि नहीं? चलिए पहली बात शुरू करते हैं दीदी के दिल की निकली हुई मन की बात। दीदी आई कांटेक्ट नहीं कर पा रही थी, उसका कहना था कि अगर मैं फ़ोन में देखूंगी तो मन की बातें नहीं कर पाऊंगी, इसलिए मैं फ़ोन में नहीं देख पाती हूँ और इसीलिए मैं ऐसे वैसे देख के बात करती हूँ। चलो ठीक है, मान लेते हैं। और अगर कोई कोई चीज़ अपनी ब्लॉग में बोलता है तो वो आंसरेबल नहीं होता है, क्योंकि सब अपनी अपनी लाइफ में सेट हैं। अगर कोई सेट नहीं है तो वो मैं हूँ, तो मैं आंसरेबल हो जाती हूँ। मुझसे हर कोई क्वेश्चन करेगा। I know कि हमारी जिज्जी को बहुत सारे लोगों के जवाब देने पड़ते होंगे। नोना जिज्जा, बड़कन्नी जिज्जी, बग्गा, बग्गी की ये सिचुएशन है कि जवाब मांगे, मैं भी पता नहीं, कुछ कहा नहीं जा सकता। मम्मी ऑफ कोर्स, काश कि आप सिर्फ एक बंदे की आंसरेबल बनती और वो होता आपका पति। कहते हैं ना, जब पति आपके साथ होता है तो आप किसी के लिए आंसरेबल नहीं होती, किसी के लिए भी। और आज आप इतने लोगों के लिए आंसरेबल हैं। काश कि उस टाइम ठंडे दिमाग से लोगों के भड़कावे में बहकावे में ना ही होती तो काश कि आपको चीज़ें समझ में आती। काश। दीदी को किसी की बात याद आई थी, मुझे नहीं पता कि ये किसने बोला था, पर किसी न किसी ने बोला था कि एक दिन ऐसा आएगा जब तुमको तुम्हारी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें सुननी पड़ेंगी। हरकत वो किसी की भी हो और किसी की ज़िंदगी में कुछ भी चल रहा हो, उसका जिम्मेदार कोई भी हो, लेकिन वो बात का शिकार तुम बनोगी, तुम पर ही आएगा घुमा फिरा के। ऐसा तो नहीं कि ये दीदी भोली भाली, इसको कुछ समझ नहीं आया होगा। जो वो पॉडकास्ट हुआ है उसके एक एक अंश इनको समझ में आए हैं कि कब किधर घुमाया गया है, कब किधर का बोला गया। और बोला भी गया, हमने तो कुछ बोला ही नहीं, हमने तो कुछ बोला ही नहीं। I know कि अब तक इनका फ़ोन घनघना चुका होगा, क्योंकि ऑफकोर्स ये वीडियो आए हुए लगभग एक घंटे से ऊपर हो चुका है। तो जो फ़ोन करने वाले लोग हैं, आप जानते ही हो किसको मिर्ची लगती है, कौन डेढ़ डेढ़ दो दो घंटे कॉल चलाता है, क्योंकि उसको ना सिर्फ अपने बारे में तारीफ़ें सुनना पसंद है, दूसरों को जलील करवाना उसकी फेवरेट चॉइस है, उसको बहुत अच्छा लगता है। दूसरों को गाली पड़े उसको कोई परवाह नहीं, लेकिन हाँ उसकी तारीफ़ होनी चाहिए। उसकी छोटी बहन को अगर कोई नीचा दिखा के उसकी ऊंचाई प्रदान करता है तो वो खुश हो जाएगी, क्योंकि वो इसी टाइप की बंदी है। एक होता है सेल्फ लव, एक होता है सेल्फिश। वो बहुत ही ज़्यादा सेल्फिश है, इतनी ज़्यादा कि इस पूरे कुनबे में इतना सेल्फिश तो बग्गा भी नहीं है। वो कंजूस है, मक्खी चूस है, लेकिन इतना सेल्फिश बग्गा भी नहीं है। क्योंकि मुझे याद आ रही वही लाइव जो बग्गे के चैनल पे करी थी झुटियंका ने, लगातार ऐसी ऐसी बातें बोल रही थी, बग्गा रोक रहा था कि ये मत बोलो वो मत बोलो, लेकिन झुटियंका लगातार नॉन स्टॉप बोले जा रही थी। तो आज परेतिन जिज्जी को ये चीज़ें याद आ गई कि काश तूने ये ना किया होता, काश। बहुत सही चीज़ें बोली मैडम ने, पर वही चीज़ है ना, सारे लोग बोलते थे तो वो हेटर्स कहलाते थे, पर आज काश कि वहाँ की दो चार कड़वी बातें तुमने बर्दाश्त कर ली होती, अगर तुम्हारे हिसाब से वो कड़वी ही बातें थी। पति तो साथ में था और स्टैंड लेता था, हम सबने देखा है कहाँ कहाँ नहीं तुम्हारे साथ गया है। ऐसी चीज़ें तो ना सुननी पड़ती, ये सारी चीज़ें तो ना फेस होती। जब बोल रही थी ना Preeti कि मुझे लगता है कि सारी ज़िंदगी मुझे थोड़ा झुक के चलना पड़ेगा, उसकी आंखों में आप जाके देखिएगा, पता चल जाएगा कि ये कोई एक्टिंग नहीं है, ये मन से निकली हुई बातें हैं। और मैं कैमरा में आई कांटेक्ट करके बात कर सकती हूँ क्योंकि ये फीलिंग निकल के उसके आ रही है। इतना करेज नहीं है, इतना पैसा नहीं है कि मैं दूसरी सिटी में सेट हो पाऊँ या कहीं और जाके रह लूँ, अपने जॉब भी करूँ, अपने बच्चे का स्टडी भी कंप्लीट कराऊँ। बहुत सारी चीज़ें सोच रही है लड़की। क्यों? क्योंकि चीज़ें दिख रही हैं, सब सिर्फ अपना अपना सोच रहे हैं। इसी दिन के लिए सारे लोग बोल रहे थे, इसी दिन के लिए कि भैया वहाँ का दो चार बोला कड़वा सुन लेते, एक ना एक दिन सारी चीज़ें तुम्हारी होनी थी, एक ना एक दिन सारा सब कुछ तुम्हारे जिस हिसाब से चाहती थी वैसे होता। मम्मी जी से कुछ बात करके तो देखती कि मुझे बीच का रास्ता चाहिए, मुझे समझ नहीं आ रहा है। ठीक है, यहाँ पर आपकी मम्मी मुंह फुलाए रही दो दिन, आप कहीं छोड़ के तो नहीं चली गई, हम्म, मनाने की कोशिश करी, काश कि इतना इनपुट उधर लगाया होता, यकीन मानिए आज ना कुछ कुछ रिजल्ट निकल आया होता। जिस प्रकार से आपकी माँ बोल देती हैं कड़वा, ठीक है, तो वो तो आप छोड़ के नहीं जाती हो, ना ही भाग के जाती हो, यहीं रहती हो ना। दूसरे दिन मम्मी मान भी जाती हैं और तुम भी ऐसा शो करती हो कि जैसे कुछ हुआ ही नहीं। तो जब उस टाइम ये सारी चीज़ें नहीं थी तो अभी क्यों है ये सारी चीज़ें? सोचना था, लेकिन वही चीज़ है कि उस टाइम तुम नई नई थी और लोगों ने, तुम्हें तो एक्सपीरियंस था नहीं, पर जिन लोगों को एक्सपीरियंस था उन लोगों ने फ़र्ज नहीं निभाया, उन लोगों ने लुकड़ी लगा लगा के लगा लगा के सब कुछ बर्बाद कर दिया भाई साहब, सब कुछ, बहुत कुछ। काश कि इन्होंने वहाँ की अत्याचार, जो इनके अत्याचार कहलाए जाते हैं, जिनको अत्याचार लगते हैं, काश कि उन्होंने वहाँ के अत्याचार बर्दाश्त कर लिए होते। हमारी प्यारी जिज्जी बोल भी रही थी लेकिन सफाई भी दे रही थी कि हालांकि मेरी फैमिली बहुत सपोर्टिव है, किसी ने मुझे कुछ कहा भी नहीं है, लेकिन जो चीज़ें सोशल मीडिया पे हो रही हैं, है ना, देखो दीदी किसने का कहा है किसने नहीं कहा है, तुम यहाँ पर कितना सफाई दे दो, हम सबको पता है, हम सबको दिख रहा है, हम सब फील कर पा रहे हैं और तुम का फील कर रहे हो ये भी फील कर पा रहे हैं। और वही बात सच निकली जो आपका इतना दिन का वो चल रहा था का लोग पूछ रहे थे कहाँ है, क्वेश्चन मार्क था ना, और लोग ये भी कह रहे थे कि इन दोनों की वजह से, इनके पॉडकास्ट की वजह से भैया बैठी होगी चुपचाप को भवन में। तो वही बात थी, क्यों सफाई देना, जो है वो है, वो लोग तो सफाई नहीं दे रहे हैं। और वो लोगों ने बता ही दिया था कि भाई तुमने कॉल करा है, हालांकि उन्होंने प्रैंक का नाम दिया, हुँ? पर हम सबको पता है कि वो तुम्हारा प्रैंक नहीं था, तुम्हारा नेचर ही ऐसा है कि जहाँ तुम्हें लगेगा ऐसी ऐसी चीज़ हो गई तुम वहाँ पे ऑब्जेक्शन करोगी ही करोगी। लास्ट वीडियो में ऐसा दीदी ने क्या बोल दिया था जिसकी वजह से मम्मी जी रो रही थी, आप कुछ बताइएगा, ऐसा क्या लगा मम्मी जी को? मम्मी जी के लिए जितना कर पाती है करती ही है, भले वो अपने वीडियोस में दिखाती है, और मम्मी जी माने कभी या ना माने, मैं तो बार बार कहूँगी उसमें हज़ार कमियाँ लाख कमियाँ हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा अगर मम्मी जी के लिए उसने करा है तो वो उसी ने करा है। भले दूर के जो ढोल हैं वो सुहावने हो रखे हैं, झूठियंका के लिए जो मम्मी जी का प्यार है, बग्गे के लिए जो मम्मी जी का प्यार है, पर को लेकर नहीं है। मैं रोज़ बोलती हूँ, आज बोल रही हूँ, हमेशा बोलूँगी। मम्मी जी को तब काहे रोना नहीं आता है, हुँ? जब वो बग्गा अपनी जिद करता है। और मेरे को याद नहीं आ रहा कि लास्ट वीडियो में ऐसा क्या बोल दिया था जो इनको नहीं बोलना चाहिए था और रो रही, इस बारे में तो कुछ था भी नहीं। अच्छा, I think वो छन्नी झन्नी को लाने के लिए तो नहीं था कि उसने बोल दिया था कि मैं पहले वीडियो बनाऊंगी फिर लेके आऊंगी, उसके रिगार्डिंग कुछ बुरा लगा। आप सबको अगर कुछ समझ में आया होगा तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा कि ऐसी कौन सी बात थी जो मम्मी जी के दिल जिगर किडनी में चुभी और मम्मी जी रोने लग गई। और जिस प्रकार से बग्गी ने बोला था ये बढ़िया क्या, परितिन जी ने उसने बोला था कि जस्ट मैं अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस कर रही हूँ और प्लीज़ इससे ना कोई किसी से जोड़े ना। और बगल में झूठी अंका जिज्जी भी सपोर्ट करी थी, हाँ हाँ वो तो बस ऐसे ही है ना, हर किसी की लाइफ होती है, हर कोई कनेक्ट कर सकता है। तो भैया सबको समझ में आता है दीदी कि आप कहाँ कनेक्ट करवा रही थी। सबसे ना कनिंग आप हैं और दुनिया भर के लोग कह रहे हैं कि भैया झूठियंका है ही ऐसी, आप हमेशा ये काम करी हैं, हमेशा ये गेम खेली हैं, दूसरों की जिंदगानियों में कब तक खेलेंगी, आपको मज़ा आता है क्या? फिर एकदम से आप भोली भाली बन जाती हैं, फिर एकदम से आप स्टैंड लेने के लिए खड़ी हो जाती हैं, क्यों? ये चीज़ किसी को समझ नहीं आती क्या? हालांकि जीजी ने डिसाइड कर लिया है कि अब मम्मी जी को भी वीडियोस में नहीं लेंगी, क्योंकि जब वो अपने वीडियोस में लेंगी नहीं तो कोई उन पर टीका टिप्पणी नहीं करेगा। ये सोच के इन्होंने डिसाइड किया है कि सिड को जैसे नहीं लेती हूँ, मम्मी जी को भी नहीं लेती हूँ, तो आफ्टर रिटायरमेंट मम्मी जी ज़्यादा ही खुशहाल ज़िंदगी जी पाएंगी। I think यहाँ पर ये जो बातचीत हो रही है, ये शब्द I think ये झूठियंका के हैं कि तू ऐसी चीज़ें क्यों दिखाती है, जबकि झूठियंका मम्मी के मुंह पे कैमरा लगा के मम्मी को रुलाती हैं, इमोशनल बातें याद दिलाती हैं, दुनिया भर की शिकायतें ऑन कैमरा होती हैं। जब मम्मी रोने लगती हैं मम्मी जी के मुंह पे कैमरा लगा देती हैं। वो झूठियंका ने क्लास दी होगी, क्योंकि ऑफकोर्स वो घर की बड़े होने का वो है ना, तो अक्सर वो ये सारी चीज़ें करती रहती हैं। हमारी प्यारी झूठियंका, उनकी हरकतें और झूठियंका क्या ही बोल सकते हैं। समझदार हैं आप, समझ जाइए। इन्होंने जो ये डिसीजन लिया है अब मुझे नहीं पता कि कितने दिन तक टिकेंगी या फिर कल तक मम्मी जी मान जाएंगी कि तू ऐसा ना कर, पर सच यही है कि मम्मी जी को भी इतना कुछ पड़ी नहीं है छोटी की, पड़ी होती तो पता चलता। मैं बिल्कुल कह रही हूँ, आज भी कह रही हूँ, मम्मी जी को बुरा लगे तो लगे, आप बड़े हो, आपको बुरा लगना भी चाहिए। जहाँ पे आपको इनपुट डालना चाहिए था नहीं डाला। जितना ज़्यादा चिंतित आप छोटकन्नी को लेकर रहती हैं सबको पता है, और जितना ज़्यादा चिंतित आप बड़कन्नी को लेकर और बग्गे को लेकर रहती हैं सबको पता है। छोटकन्नी के लिए चिंता सिर्फ पॉडकास्ट में ही क्यों निकलती मम्मी जी? हो सकता है फिर से आपको बुरा लगे, पर मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, लगे तो लगे। आपने उसके प्रति रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं निभाई है। वो नई नई शादी में थी, आप लोग भी नई नई शादी में थे, उसके मूड स्विंग्स हो रहे थे, उसे समझ में नहीं आ रहा था। आप लोगों ने तो इतनी लंबी ज़िंदगी देखी थी, आपने क्यों नहीं समझाया कि पुत्र थोड़े दिन बर्दाश्त कर ले ऐसा वैसा, और या फिर दोनों को डांट देते अगर दोनों की गलती ही लग रही थी। एक तरफा क्यों किया बताइए मम्मी जी। और एक लोग 2015 से शादीशुदा थी, 2020 में पाँच साल का तो एक्सपीरियंस हो ही गया था, उन्होंने क्यों नहीं कहा? तब तो उन्होंने ये नहीं कहा कि मुझे तेरी बातें नहीं सुननी है, तुझे एडजस्ट करना होगा। इंटरनेट पे ज़रूर बोला कि मुझे कैसे पता होता है तुम्हारे घर की बातें, हम्म? मुझे फ़ोन करके तुम लोग क्यों बताते हो, बोलो बोलो, अगर चुप नहीं हुए तो मैं भी इंटरनेट इंटरनेट खेलूंगी। आज परेतिन को बहुत बुरा लगता है जब लोग बोलते हैं कि तुम अपनी बहन की कॉपी करती हो लाइफस्टाइल में, कपड़े लत्ते में, लेकिन सबसे पहला ये शब्द इनकी बहन ने ही बोला था, झूठियंका जी ने, कि इनको हमारे जैसे गाड़ी भी चाहिए, इनको हमारे जैसे कुर्ते भी पहनने हैं, यही सारी चीज़ें इन्होंने बोली थी, याद है? तो ऐसे लोगों को का ही बोला जाए, आप समझ जाइए। और कहीं ना कहीं स्पष्ट भी कर दिया छोटी ने कि अब मम्मी को ना लाने का जो रीज़न है आप लोग समझ सकते हैं, क्योंकि अगर मम्मी किसी से फ़ोन पे बात करेंगी तो मम्मी वो भी बोलेगा कि भाई परेतिन की गलती है, तो आप समझ सकते हैं कि किसने बोला होगा। वन ओनली झूठियंका। और सोशल मीडिया की वजह से तो वाकई में बहुत सारी चीज़ें हुई हैं। काश कि सोशल मीडिया ना होता तो कोई ताना ना मार पाता कि तेरे पति को हमने ज़िंदगी भर कमाने खाने का ये दिया है। ये सारी चीज़ें इंटरनेट पे ना आती, ना ही अगर जो भी चुगली चाय करती झूठियंका मम्मी जी से तो वो सोशल मीडिया पे तो ब्लॉग बन के ना डाली जाती। मम्मी जी आपको सूट देना है, मम्मी जी ननद के लड़के के लिए पैसे देना है। ये इस चीज़ के लिए मैं हमेशा सुनाऊंगी। क्यों? क्योंकि आपके घर का इकलौता बच्चा आया था, इतना प्यारा बच्चा। लोग तो ना उधार व्यवहार करके करते हैं जिनके नहीं होता है कि हमारे घर में बेटी का बेटा हुआ है या बच्ची हुई है, पहला बच्चा आया था, कुछ भी होता, चार झुक नाच के करते, लेकिन आप जैसी महिला ना सब कुछ बर्बाद करके रख दी, सब कुछ। हंड्रेड परसेंट यही सच है। ये सोशल मीडिया ना होते तो शायद ये सारी चीज़ें Ankush agnihotri के घर वालों तक और उनके कानों तक ना पहुंचती और ना ही इस प्रकार के बवंडर होते, क्योंकि होते तो बहुत सारे घरों में है जलन, ईर्ष्या, लेकिन बहन बहन में इस लेवल की होगी ये नहीं सोचा था।
फिलहाल ये तो वक्त ही बताएगा, डिसीजन ले चुकी हैं, डिसीजन मेकिंग हो चुकी है। इनका कहना यह भी था कि पहले भी मैंने सोचा था कि मैं ऊपर ही रहूँगी, लेकिन फिर मैं हमेशा, वो मेरा दिल ही ऐसा है कि मानती नहीं हूँ, मैं नीचे आ जाती हूँ, ये हेल्प कर दूँ वो हेल्प कर दूँ। तो अब दीदी हमारी अपने ही घर में रहेगी। और उसने अपने फरिश्तों से ये भी बोला कि कृपया करके मेरे घर वालों के बारे में कुछ मत बोलना, ये जस्ट मेरी भावना है, जैसे सबने अपनी अपनी भावनाएं व्यक्त करी। बाकी भैया मतलब बिल्कुल सही है कि बाकी लोगों ने भी तो अपने विचार प्रकट करे हैं और लास्ट में उन्होंने नोट लगा दिया, चिपका दिया है कि इसका किसी व्यक्ति से संबंध नहीं है, हम तो जस्ट अपनी फीलिंग शेयर कर रहे हैं। तो ऑफकोर्स हमारी परितिन जिज्जी भी अपनी फीलिंग शेयर कर सकती है और उसने डिसीजन ले लिया है कि भैया अब वो अपने घोंसले में ही रहेगी, नीचे उड़ उड़ के नहीं आया करेगी। हम्म, अब देखते हैं फिर से उसका दिल पिघलता है या नहीं पिघलता है। फिर से कहाँ दोस्ती का हाथ बढ़ाई थी और कहाँ नास पीटे इस पॉडकास्ट में दुश्मनी करवाए दी। हमारी दीदी का ये दिल अब पत्थर दिल बन चुका है और उसने साफ साफ शब्दों में बोल दिया कि दो बार बोला कि देखो हम किसी से जलते नहीं हैं और ना ही हमको किसी से जलने की ज़रूरत है। हुँ? हम चाहते हैं कि हमारी ज़िंदगी में तो सब बिखराव है ही है, हमको बहुत सारा उथल पुथल मिला, हम चाहते हैं बाकी के लोग खुश रहें। तो जो लोग ये सोचते हैं कि हम जलते हैं वो सोच लें कि हम जलते नहीं। वैसे ही वो बग्गी ने सोचा या किसी और ने सोचा, हमको समझ नहीं आया। आप सबको समझ में आया होगा तो बताइएगा। तो चलिए जी अभी के लिए इतना ही। अब ये दीदी का डिसीजन काम करेगा कि नहीं ये तो वक्त ही बताएगा। Tata bye bye.